गुड डे एवरीवन, मैं महेंद्र सिंह आर्या, सहायक आचार्य राजनीति विज्ञान ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। इससे पहले हमने दो कक्षाओं का अध्ययन किया, जिसमें हमने यह जाना कि मनु, मनुस्मृति और मनु कौन थे। अब हम मनुस्मृति के बारे में थोड़ा सा आगे विस्तृत अध्ययन करते हुए उसके अध्याय में वर्णित मुख्य विषय क्या थे उसके बारे में। जैसा कि हम जानते हैं, मनुस्मृति में बारह अध्याय तथा दो हज़ार छः सौ चौरानवे श्लोक हैं। कितने श्लोक? दो हज़ार छः सौ चौरानवे श्लोक। इससे पूर्व में कितने, सबसे पहले प्राचीन समय में मनुस्मृति में कितने श्लोक थे? एक हज़ार, सॉरी एक लाख। फिर बाद में बचते बचते कितने रह गए? बारह हज़ार। और वर्तमान में कितने श्लोक हैं? दो हज़ार छः सौ चौरानवे श्लोक। और कितने अध्याय हैं? बारह अध्याय। मनुस्मृति के बारह अध्यायों में वर्णित मुख्य इस प्रकार हैं। इसका मतलब ये है कि मनु मनुस्मृति में कितने पार्ट हैं? बारह पार्ट। और बारह पार्टों में सभी पार्ट में अलग अलग विषय संधारित किए गए हैं, अलग अलग विषय दिए गए हैं। जिसमें पहला विषय क्या है? संसार के विभिन्न प्राणियों की उत्पत्ति। मनुस्मृति के पहले अध्याय के अंदर क्या बताया गया है कि संसार के, संसार एवं विभिन्न प्राणियों, संसार की उत्पत्ति कैसे हुई है या आ, संसार की या दुनिया की उत्पत्ति कैसे हुई है और विभिन्न प्राणियों की उत्पत्ति कैसे हुई है, इसके बारे में जो बताया गया है वो किसमें है? मनुस्मृति के पहले भाग है, पहले पार्ट है, पहले अध्याय में। मनुस्मृति के दूसरे अध्याय के अंदर जाति, कर्म, संस्कार विधि, ब्रह्मचर्य व्रत विधि और गुरु के प्रति अभिवादन विधि का आदि की विधि बताई गई है। अब इसके दूसरे अध्याय में क्या बताया गया है? जाति, आपने देखा है कि वो वर्ण व्यवस्था थी उस समय, ठीक है। तो वर्ण व्यवस्था में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, है ना, जाति। और जाति को किस के आधार पर दे रखा था? कर्म के आधार पर, कि जो व्यक्ति जैसा कर्म करेगा उसे उसी श्रेणी में रखा जाएगा। ब्राह्मण को ब्राह्मण, क्षत्रिय को क्षत्रिय और वैश्य को वैश्य और शूद्र को शूद्र की श्रेणी में रखा जाएगा। संस्कार विधि, है ना, कितने संस्कार होते हैं? सोलह संस्कार ना। और ब्रह्मचर्य विधि, कि ब्रह्मचर्य विधि क्या होती है इसके बारे में, और गुरु के प्रति अभिवादन विधि का वर्णन किसमें किया गया है? मनुस्मृति के दूसरे भाग में। मनुस्मृति का तीसरा भाग या तीसरा अध्याय, जिसमें ब्रह्मचर्य की समाप्ति के बाद समावर्तन, पंचमहायज्ञ और नित्य श्राद्ध विधि। ब्रह्मचर्य मनुस्मृति तीसरे पाठ में क्या दिया है कि ब्रह्मचर्य की समाप्ति, ब्रह्मचर्य की समाप्ति कब होती है?
इसके लिए हम आगे विशेष वैसे अभी चर्चा नहीं की है, इसकी चर्चा हम करेंगे। तब हम मनुस्मृति की जन्म से लेकर जब वो बच्चा पढ़ने के लिए उसको गुरुकुल में भेजा जाता है, ब्रह्मचार्य की जो आश्रम व्यवस्था के अंदर ब्रह्मचर्य आश्रम आता है, जिसमें जब से जब बच्चा पढ़ने जाता है गुरुकुल में तो 25 वर्ष की आयु मतलब ब्रह्मचर्य की समाप्ति के बाद समावर्तन, पंच महायज्ञ और नित्य श्राद्ध की विधि जो बताई गई किसके अंदर बताई गई है? मनुस्मृति के तीसरे भाग में। चौथा भाग ऋतु ब्रह्मचर्य आदि आजीविकाओं की लक्ष्य तथा ग्रस्त आदि के नियम। चौथे अध्याय के मनुस्मृति के चौथे अध्याय के अंदर क्या बताया गया है? ऋतु ब्रह्मचर्य आदि जीविका, जीविका मतलब पेट पालन या भरण पोषण के लक्षण, मतलब आदमी अपने जीवन को कैसे चलाएगा, कैसे कमाएगा, है ना, भरण पोषण कैसे करेगा, तथा ग्रस्त, है ना। तो पहला कौन सा आश्रम आता है? ब्रह्मचर्य आश्रम। दूसरा आश्रम, दूसरा आश्रम बताइए, मैंने आपको कितनी बार बता दिया है। दूसरा आश्रम कौन सा है? आश्रम व्यवस्था में कितने आश्रम होते हैं? चार आश्रम। पहला आश्रम ब्रह्मचर्य आश्रम, दूसरा गृहस्थ आश्रम, तीसरा वानप्रस्थ आश्रम और चौथा क्या है? संन्यास आश्रम। तो दूसरा है गृहस्थ आश्रम। गृहस्थ आश्रम का वैसे आयु उस समय सौ वर्ष मानी गई थी आश्रम व्यवस्था की, जिसके अंदर आश्रम को चार पार्टों में डिवाइड किया था और प्रत्येक पार्ट पच्चीस वर्ष का रखा गया था। तो दूसरा पार्ट कितने वर्ष का हो गया? छब्बीस से लेकर पचास वर्ष तक। गृहस्थ आश्रम कितने वर्ष से कितने वर्ष तक है? छब्बीस से लेकर पचास वर्ष तक जो आश्रम है वो गृहस्थ आश्रम। और गृहस्थ आश्रम क्या करेगा व्यक्ति? अपनी जीविकाओं के लक्ष्य लक्ष्य के मतलब अपना पेट पालन कैसे करेगा, अपना परिवार का पालन कैसे करेगा, शादी कैसे करेगा, बच्चे संतानोत्पत्ति, है ना, वो किसमें है? सब गृहस्थ आश्रम में। आदि के नियम बताए गए हैं, वो किसमें है? मनुस्मृति के चौथे भाग में। पांचवा जो भाग है मनुस्मृति का, उसमें भक्ष्य तथा अभक्ष्य पदार्थ, भक्ष्य तथा अभक्ष्य पदार्थ, उसका अर्थ क्या होता है? खाने योग्य और ना खाने योग्य वाले भोजन या पदार्थ। भक्ष्य तथा अभक्ष्य पदार्थ का अर्थ क्या होता है? खाने या ना खाने वाली, है ना, जिसको खाया जाता है उसको भक्ष्य बोलते हैं, जिसको ना खाया जाए उसको अभक्ष्य। तथा मनुष्य के लिए शुद्ध रहन सहन की सुनिश्चित करने वाले नियम। इसके अंदर जो पांचों पार्ट है मनुस्मृति का, उसमें क्या बताया? खाने वाले और ना खाने वाले भोजन और मनुष्य के लिए शुद्ध रहन सहन, मतलब आदमी को कैसे सात्विक प्रवृत्ति का निर्वहन करना चाहिए, जो नियम बताए गए हैं वो किसमें है? मनुस्मृति के पांचवें भाग में।
मनुस्मृति का छठा भाग या छठा अध्याय, इसमें है वानप्रस्थ तथा संन्यास आश्रम के लिए विधान। मनुस्मृति के अंदर जो आश्रम व्यवस्था थी तो तीसरा आश्रम है उसमें वानप्रस्थ आश्रम और चौथा आश्रम है संन्यास आश्रम। तो छठे अध्याय में वानप्रस्थ आश्रम और संन्यास आश्रम के नियम बताए गए हैं। इसके साथ अगला जो अध्याय है, बारह अध्यायों में सातवां अध्याय क्या है? व्यवहारिक विवादों का निर्णय तथा कर ग्रहण आदि राजनियम, राजधर्म या राजनियम। तो इसके अंदर क्या बताया गया है सातवें भाग में? व्यवहारिक विवाद, कोई भी विवाद हो उसका निर्णय कैसे हो, ठीक है, कौन से न्यायालय द्वारा हो, किस तरह हो, उसकी प्रक्रिया तथा कर ग्रहण, टैक्स, कर ग्रहण क्या होता है, टैक्स, टैक्स को कैसे लिया जाए, है ना। तो इसके बारे में अपन विस्तृत चर्चा आगे का कक्षाओं में करेंगे। आदि राजधर्म, राजधर्म बोलते हैं राज के नियम, है ना, आ, सरकार के नियम। राजधर्म का मतलब क्या होता है? सरकार के नियम या सरकार के कानून। ये किसके अंदर आएगा? मनुस्मृति के सातवें भाग में। मनुस्मृति का आठवां भाग है न्यायालयों में साक्ष्य की प्रक्रिया। न्यायालयों में साक्ष्यों की प्रक्रिया, न्यायालयों में साक्ष्य की प्रक्रिया के नियम तथा प्रश्न विधि कि न्यायालयों की जो की क्रियाकलाप है ना, न्यायालयों की कार्य प्रणाली है ना, वो कैसे चलेगी, उसमें साक्ष्य की प्रक्रिया, साक्ष्य मतलब गवाही, प्रूफ है ना, की प्रक्रिया कैसे होगी, उसके नियम कैसे होंगे और किस तरह के क्वेश्चन या किस तरह के प्रश्न, किस तरह के सवाल पूछे जाएंगे। ये व्यवस्था किसके अंदर है? मनुस्मृति के आठवें भाग में। मनुस्मृति का नौवां भाग या नौवां अध्याय, इसमें क्या है? वैवाहिक संबंधों से संबंधित विधि, वैवाहिक संबंधों से संबंधित विधि। तो वैवाहिक संबंधों से मतलब आपको पता होगा, अगर आपने थोड़ा सा अगर ज्ञानार्जन कर रखा है तो विवाह आठ प्रकार के होते हैं, जिसमें चार को अच्छे और चार को बुरे प्रकारों में बताया गया है। चार अच्छे शुभ और चार अशुभ प्रकार बताए हैं उसमें भी। तो आठ प्रकार के जो विवाह होते हैं वह उस समय प्राचीन काल में और वर्तमान में भी बहुत से हैं। तो वैवाहिक संबंधों की संबंधित विधि, स्त्री और पुरुष में धर्म, धन आदि संपत्तियों का विभाजन। स्त्री और पुरुष में धर्म कि स्त्री और पुरुष क्या वो काम करेंगे, उनके क्या दायित्व रहेंगे, क्या कर्तव्य रहेंगे, उनके क्या अधिकार रहेंगे, ये चीज़। धर्म आदि संपत्तियों का विभाजन, उनमें संपत्ति का विभाजन या अपना जो संपत्ति है उसका विभाजन किस प्रकार होगा।
अपराधों का निवारण तथा वैश्य एवं शूद्र के अपने धर्म के में अनुष्ठान। अपराधों का निवारण, अगर कोई व्यक्ति कोई गलती करता है या कोई अपराध करता है तो उसका निवारण कैसे होगा, तथा जो अपने वर्ण वर्ण व्यवस्था के अंदर जो चौथा, तीसरा और सॉरी दूसरा और चौथा जो वर्ण था, वैश्य और शूद्र वर्ण के अपने धर्म में अनुष्ठान, मतलब ये जो तीस, तीसरे और तृतीय चतुर्थ कैटेगरी के लोग थे वो अपना धर्म में अनुष्ठान किस प्रकार करेंगे, ये व्यवस्था किसके अंदर बताई गई है? मनुस्मृति के बारह अध्यायों में से नब्बे अध्याय के अंतर्गत। अब हम आगे चलते हैं मनुस्मृति के दसवें अध्याय की ओर। विभिन्न जातियों की उत्पत्ति तथा आपातकाल के कर्तव्य और धर्म। विभिन्न जातियों की उत्पत्ति तथा आपातकाल के कर्तव्य और धर्म। विभिन्न जातियों की उत्पत्ति कैसे हुई? अगर हम चलें तो उस समय की जो सामाजिक व्यवस्था थी उसमें कौन सी वर्ण व्यवस्था वर्ण व्यवस्था थी, है ना? तो वर्ण में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, उनकी उत्पत्ति के बारे में अगर देखा जाए तो धीरे धीरे कालांतर में क्या हुआ, उनको अपने कर्मों के स्थान में प्रधानता दी गई कि ब्राह्मण का कार्य क्या होगा, क्षत्रिय का कार्य क्या होगा, वैश्य का क्या कार्य होगा और शूद्र का क्या कार्य होगा। तो विभिन्न जातियों की उत्पत्ति उस समय के आधार पर देखा जाए तो कर्म के आधार पर मानी जाती है। तथा आपातकाल के कर्तव्य और धर्म, अगर राष्ट्र में देश के प्रति या राज्य के प्रति कोई भी आपातकाल, कोई भी संकट आ जाता है तो राज्य और उसमें निवासी जनता का क्या कर्तव्य होगा और क्या धर्म होगा, उसके बारे में जो बताया गया है वो किसमें है, मनुस्मृति के दसवें भाग में। नेक्स्ट चलते हैं हम आगे मनुस्मृति के ग्यारहवें भाग में। पाप से निवृत्ति हेतु प्रायश्चित। पाप से निवृत्ति हेतु प्रायश्चित। मनुस्मृति के ग्यारहवें भाग में बताया गया कि पाप से मुक्ति कैसे प्राप्त की जाए, कि अगर किसी से कोई गलती या अपराध या पाप हो गया है तो उसकी निवृत्ति उसमें किस तरह से क्या कार्य करें जिससे उसके पाप से वो मुक्त हो जाए। नेक्स्ट लास्ट मनुस्मृति के बारहवें अध्याय के अंदर कर्मों के अनुसार मनुष्य की तीन उत्तम, मध्यम और अधम प्रकार की सांस्कृतिक गतियों, आत्मज्ञान तथा मानवीय गुणों, दोषों, नैतिक मूल्यों आदि की विवेचना प्रस्तुत की गई है।
जो मनुस्मृति का लास्ट और अंतिम जो अध्याय है, बारहवां अध्याय, उसके अंदर कर्म के अनुसार मनुष्य के तीन उत्तम, मध्यम और अधम, ठीक है ना। तो मनुष्य की जो तीन सांस्कृतिक गतियाँ, मतलब जो आप मनुष्य कर्म कर रहा है वो को उसको किस स्तर में बांटा जाए, उसे उत्तम स्तर में रखा जाए, उसे मध्यम स्तर में रखा जाए, अध्यम निम्न स्तर में रखा जाए, उस कर्मों की गति की सांस्कृतिक गतियाँ थी उसके बारे में। आत्मज्ञान तथा मानवीय गुण, कि उस समय के जो मानव समाज था उसमें आत्मज्ञान या जो स्तर था उसमें क्या आत्मज्ञान तथा क्या मानवीय गुण है, उसके क्या दोष हैं, है ना। उसके साथ साथ उनके नैतिक मूल्य आदि की जो विवेचना की गई है वो किसमें है, मनुस्मृति के बारहवें और अंतिम भाग में। अब हम चर्चा करेंगे धर्म के बारे में। मनु ने मनुस्मृति में धर्म के बारे में भी विस्तृत व्याख्यान किया है, विस्तृत रूप से बताया गया है। तो धर्म की उत्पत्ति कैसे हुई है, धर्म क्या है, है ना, धर्म किस शब्द से बना है, धर्म के बारे में अलग लोगों के राजनीतिक विचार क्या हैं, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो अब नेक्स्ट पॉइंट अपना है धर्म। मनु ने राज्य की उत्पत्ति के देवी सिद्धांत का प्रतिपादन करते हुए और अन्य प्रसंगों में भी इस बात पर बल दिया है कि राजा धर्म के अधीन रहते हुए अपना कार्य करे। तो राजा को इस इस लाइन का अर्थ ये हुआ कि राजा को अपने धर्म के अधीन रहते हुए कार्य करना चाहिए। अब यह प्रश्न उठता है कि धर्म क्या है, धर्म क्या है, धर्म से मतलब क्या है। तो इसका आगे की लाइन में अपन पढ़ते हैं, वो लिखा है स्पष्ट है कि अतः धर्म से मनु का आशय क्या है, इस पर भी विचार करना उचित होगा। मतलब मनु ने धर्म के बारे में क्या कहा। मनु ने धर्म शब्द का प्रयोग वर्तमान समय की भांति किसी लौकिक पारलौकिक मत मतांतर के लिए नहीं किया, वरन उन्होंने धर्म शब्द का प्रयोग बहुत व्यापक और विशाल अर्थों में किया है। मनु ने भी जो इसका अर्थ ये है कि मनु ने भी जो धर्म शब्द का प्रतिपादन किया है वो भी वर्तमान समय की जैसे धर्म का प्रयोग करते हैं वो उन्होंने भी वैसा ही किया, और उनने जो धर्म के बारे में बताया वो उसका अर्थ व्यापक और विशाल अर्थों में लिया जाता है। मनु का धर्म शब्द संस्कृत भाषा की ध्रे धातु से बना है। किससे बना है मनु का धर्म शब्द? संस्कृत भाषा की ध्रे धातु से, जिसका अर्थ नियमों और व्यवस्थाओं से है। ध्रे का अर्थ क्या होता है? धारण करना, जिसका अर्थ धारण करना होता है। सॉरी, मनु का धर्म शब्द संस्कृत भाषा के ध्रे धातु से बना है, जिसका अर्थ धारण करता धारण करना होता है। धर्म शब्द किससे बना है? संस्कृत शब्द के ध्रे धातु से। और ध्रे धातु का अर्थ, ध्रे का अर्थ क्या होता है? धारण करना।
अतः इसका अभिप्राय उन सभी गुणों, तत्वों, नियमों और व्यवस्थाओं से है जिन्हें मानव मात्र के द्वारा धारण किया जाना चाहिए। मतलब क्या धारण करना चाहिए? धृ शब्द से बना है, धारण करना अर्थ होता है, लेकिन क्या धारण करना होता है? इसका अभिप्राय ये है कि उन सभी गुणों और तत्व और नियमों और व्यवस्थाओं से है जिसे मानव मात्र के द्वारा धारण किया जाना है। धर्म से मनु का आशय ये है कि सभी व्यक्ति अपने निर्धारित कर्तव्यों का पालन करते हुए परम लक्ष्य मोक्ष की प्राप्ति की ओर अग्रसर हो। अब ये लाइन क्या है कि धर्म का आशय क्या है? सभी व्यक्ति अपने निर्धारित लक्ष्य, मतलब क्या होगा? उस समय क्या थी? आश्रम व्यवस्था, ठीक है। उस समय क्या थी? वर्ण व्यवस्था। वर्ण व्यवस्था के अंदर ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ब्राह्मण का कर्तव्य क्या होता था? यज्ञ करना, हवन करना, पूजा पाठ करना ब्राह्मण का कर्तव्य होता था। फिर क्षत्रिय का कर्तव्य क्या होता था? राष्ट्र की रक्षा करना, है ना, लड़ाई करना, युद्ध करना, ये क्या था? क्षत्रियों के कार्य, अपने कर्तव्य, है ना। तीसरा क्या था? वैश्य। वैश्य का अर्थ क्या होता है? बनिया या व्यापारी। उनका क्या कर्तव्य होता था? व्यापार करना। और उस समय का जो अंतिम जो वर्ण था क्या था? शूद्र। शूद्रों का कर्तव्य क्या होता था कि जो तीन वर्ण हैं उपरोक्त, उपरो जो पहले के वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, इन तीनों वर्णों की सेवा करना किसका कार्य होता था? शूद्र का। तो ये क्या लिख रहा है कि धर्म का मनु, धर्म से मनोकाशय ये है कि सभी व्यक्ति अपने निर्धारित कर्तव्य, मतलब ये जो वर्ण व्यवस्था थी उसके अंदर सभी व्यक्ति अपने कर्तव्यों का पालन करें और पालन करते हुए अपने परम मोक्ष की प्राप्ति करें और सभी व्यक्तियों द्वारा स्वधर्म का पालन किए जाने पर ही समाज की व्यवस्था संभव है। यदि सभी वर्ण के लोग अपने अपने कार्य को अपने सही ढंग से करेंगे तो समाज में, समाज की जो व्यवस्था है वो संभव हो पाएगी। नेक्स्ट पॉइंट अपने हेडिंग है राज्य, धर्म और दंड। संप्रभुता का आधार क्या बताया गया है? धर्म और दंड। धर्म, धर्म के बारे में हमने दान जान लिया। इसके प्रकार भी हमने में शुरू में बताया था कि चार नीतियां या चार उपाय, चार उपाय बताए थे कि चार उपाय क्या होती है, चार नीतियां क्या होती है। तो चार नीतियां चार उपायों में क्या था? पहला उपाय साम, दूसरे में दाम, तीसरे में भेद है ना। हम अमूमन की भाषा में बोलते हैं साम दाम दंड भेद बोलते हैं ना, लेकिन वैसा नहीं है। इसमें यह बताया गया है पहला साम, दूसरा दाम और तीसरा भेद। जैसे कि मैंने सबसे पहले मनु का जो चैप्टर चला था उसमें कोटेशन भी यही थी, साम दाम भेद नीति का अनुसरण करते हुए राजा को कार्य करना चाहिए। तो मतलब साम दाम भेद नीति, दंड नीति नहीं, क्योंकि दंड से क्या होता है, दोनों पक्षों का नाश होता है, पक्ष और विपक्ष दोनों का ही नाश होता है, है ना। तो इसका मतलब ये है कि संप्रभुता, संप्रभुता मतलब सर्वोच्च शक्ति का आधार क्या होता है, धर्म और दंड। मतलब राजा भी अपना कर्तव्य पालन करे और कर्तव्य पालन अगर कोई नहीं कर रहा है तो वहां पर क्या दिया जाए, उसको दंड दिया जाए। मनुस्मृति में राज्य को धर्म पर आधारित मापदंडों को स्थापित करने वाली उद्देश्यपूर्ण संस्था के रूप में चित्रित किया गया है। मनुस्मृति में राज्य को धर्म आधारित मापदंडों को स्थापित करने वाली उद्देश्यपूर्ण संस्था के रूप में चित्रित किया गया है। धर्म और राज्य को परस्पर निर्भर माना गया है। किसको परस्पर आपसी संस्था किसे माना गया है, धर्म और राज्य को आपसी संस्था माना गया है। और इस बात पर बल दिया गया है कि राज्य का अस्तित्व ही धर्म के प्रवर्तन के लिए है। धर्म के प्रवर्तन के लिए क्या है, राज्य का अस्तित्व। राजा का यह कर्तव्य है कि वे सभी व्यक्तियों को धर्म के पालन की ओर प्रवृत्त करें। क्या करें कि वे सभी व्यक्तियों को धर्म के पालन की ओर प्रवृत्त करें। इस प्रकार धर्म राज्य का मूल आधार है। क्या है, धर्म राज्य का मूल आधार है। नेक्स्ट आगे, मनु की विचारधारा के अनुसार धर्म और दंड परस्पर संबंधित हैं। क्या है, मनु की विचारधारा में धर्म और दंड परस्पर हैं। समाज का एक बड़ा भाग सदैव ही मर्यादापूर्ण और धर्म सम्मत रूप में जीवन व्यतीत करने की इच्छा रखता है। क्या करता है, समाज का एक बड़ा भाग मर्यादापूर्ण मतलब लिमिटेशन में रहकर और धर्म सम्मत रूप में जीवन व्यतीत करने की इच्छा रखता है। समाज में चार वर्ण थे, ब्राह्मण अलग रखता था, क्षत्रिय अलग रखता था, वैश्य अलग रखता था, शूद्र अपने हिसाब से अपना सामाजिक व्यवस्था का निर्वहन करता था। लेकिन प्रत्येक समाज में एक छोटा वर्ग ऐसा भी होता है जिसे धर्म के अनुशासन में लाने के लिए भौतिक बल की आवश्यकता होती है।
क्या लिखा है कि प्रत्येक समाज में एक छोटा वर्ग ऐसा भी होता है जिसे धर्म में अनुशासन लाने के लिए भौतिक बल की आवश्यकता होती है। ये भौतिक बल किस नाम से जाना जाता है? दंड के नाम से, पनिश के नाम से। अपने वर्तमान में क्या बोलते हैं? जेल की सजा हो गई, है ना। तो ये क्या है? भौतिक साधन ही है। भौतिक साधन में दंड, दंड का स्वरूप क्या है? जेल, जेल जाना, है ना। ये क्या है? दंड का स्वरूप है। किसी जुर्माना किया जाता है, हर्जाना लिया जाता है, है ना। तो ये क्या है? दंड के स्वरूप है। अभी वर्तमान न्यायालय में यही पनिश मिलती है, सजा मिलती है ना, अपराध, किसी अपराध के पीछे कोई सजा मिलती है, है ना। फांसी की सजा भी होती है, पाँच वर्ष की सजा होती है, दस वर्ष की सजा होती है। ये क्या है? दंड के स्वरूप एक प्रकार है, है ना, भाग है। तो ये क्या लिख रहा है कि अगर किसी एक छोटा सा भाग होता है समाज का, बड़ा भाग में ये काम नहीं होते। जैसे समाज में एक लाख लोग हैं तो गलती करेंगे पचास लोग, तो एक छोटा सा भाग होता है। पूरा बड़ा भाग में ये लोग हम गलती नहीं करते, बड़े लोग, बड़े लोग अपराध नहीं करते, बड़ा भाग अपराध नहीं करता। तो इस लाइन से हम समझ गए कि लेकिन समाज में एक छोटा सा वर्ग ऐसा भी होता है जिसे धर्म के अनुशासन में लाने के लिए, मतलब जो अपराध करता है उसे अनुशासन रखने के लिए भौतिक बल, भौतिक बल मतलब दंड की आवश्यकता होती है। मनुस्मृति में दंड की ऐसी भौतिक शक्ति के रूप में प्रस्तुत किया गया है जो बाध्यकारी शक्ति के आधार पर धर्म को लागू कर सके। राज्य ही एकमात्र ऐसी संस्था है जिसे इसी बाध्यकारी शक्ति का प्रयोग का एकमात्र अधिकार प्राप्त है। राज्य ही एकमात्र ऐसी संस्था है जिसे बाध्यकारी शक्ति का प्रयोग का अधिकार प्राप्त है। सेम वर्तमान में भी ऐसा ही होता है, ठीक है। जैसे हमारी सरकार की तीन संस्थाएं हैं, है ना। संस्थाएं कौन कौन सी है? कार्यपालिका, है ना, व्यवस्थापिका। सबसे पहली संस्था कौन सी होती है? व्यवस्थापिका। व्यवस्थापिका का क्या कार्य होता है? विधायिका का कानून बनाना। फिर दूसरी संस्था कौन सी होती है? कार्यपालिका। कार्यपालिका का क्या कार्य होता है? विधायिका द्वारा या व्यवस्थापिका द्वारा बनाए गए कानूनों को लागू करना, है ना। और तीसरी संस्था होती है न्यायपालिका। न्यायपालिका मतलब क्या करती है? इन दोनों के द्वारा उन दोनों के प्रमाणिकता वैधता की जांच करती है या जिसने अपराध किया है उसे सजा देती है। तो इस प्रकार राज्य सजा कौन देता है? राज्य देता है, राष्ट्र देता है, ये संस्था है उसकी निर्धारित संस्था है उसको बाध्यकारी जो शक्ति का प्रयोग करती है। तो इसने ये क्या लास्ट लाइन लिखी है कि राज्य ही एकमात्र ऐसी संस्था है जिसे इस बाध्यकारी शक्ति का, जो बाध्यकारी शक्ति क्या है? दंड देना, पनिश देना, है ना, बाध्यकारी शक्ति का प्रयोग का अधिकार प्राप्त है।
आगे मनु ने लिखा है, दंड भौतिक बल की तुलना में बहुत अधिक महत्वपूर्ण तथा महत्वपूर्ण तत्व और उच्च स्थिति है। भौतिक बल के साथ जब तीन तत्व संयुक्त होते हैं तभी उसे दंड का स्तर प्राप्त होता है। ये तत्व हैं। जब दंड दंड देने का मतलब ये नहीं होगा कि आप किसी से किसी ने कोई दंड किया, अपराध किया और आपने उसे पैसे देके छोड़ दिया, ठीक है, उसे आर्थिक और शारीरिक, मानसिक हर तरह से अगर उसे पनिश किया जाए, दंड दिया जाए, तो वही दंड की में दंड की पूर्णता को समाहित करता है। तो उसके साथ सौदृश्य भी होना चाहिए कि मतलब आपने जो दंड किया है या अपराध किया है तो उसके प्रति जो दंड मिलेगा वो किस स्तर का होगा, उसमें क्या क्या चीज़ समावेश होगा, उसमें आपको क्या सुधार लाने पड़ेंगे, सुधारात्मक व्यवस्था भी होनी चाहिए, तब जाके दंड की पूर्णता होती है। तो सबसे पहला उसने बताया नैतिक प्रयोजन। नैतिक प्रयोजन के अंदर क्या बताया कि भौतिक बल का प्रयोग जब किसी नैतिक प्रयोजन के लिए किया जाए तभी उसे उचित कहा जाता है। मतलब नैतिकता मतलब अगर किसी ने चोरी की है, नैतिक प्रयोजन का अर्थ क्या होता है कि अगर किसी बच्चे ने चोरी की है तो उसकी चोरी करने पर अगर आपने उसे चोरी की है दंड के स्वरूप में अगर आपने उससे हर्जाना ले लिया, आर्थिक जुर्माना ले लिया, ठीक है, या उसे दो महीने जेल में रख दिया, तो उससे उसका दंड की जो प्रवृत्ति है वो नहीं जाएगी। नैतिक प्रयोजन का अर्थ है उसमें उन चीज़ों को सिखाना चाहिए जिससे वो चोरी करना रोके, है ना। ऐसे बहुत से अपराध होते हैं तो उन अपराधों को कैसे रोका जाए, ये नैतिक प्रयोजन होना चाहिए, है ना। तो ये चीज़ नैतिक प्रयोजन का अर्थ ये है। दूसरा है अधिकृत संस्था, एक अधिकृत संस्था होनी चाहिए। अधिकृत संस्था, अधिकृत संस्था का अर्थ जैसे मैंने आपको बताया, अधिकृत संस्था के अंदर एक अधिकृत संस्था होनी चाहिए। एक अधिकृत संस्था का अर्थ है सरकार के तीन अंग बताए मैंने आपको, है ना। कौन कौन से? विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। जैसे अधिकृत संस्था हमारी कौन सी है वर्तमान में? न्यायपालिका, है ना। तो एक अधिकृत संस्था होनी चाहिए जिसे नैतिक प्रयोजन के लिए भौतिक बल का प्रयोग का भार सौंपा गया हो। ऐसी अधिकृत संस्था राज्य ही हो सकती है, ठीक है। तो राज्य के अंदर ही ऐसी संस्था है, वो अधिकृत संस्था न्यायपालिका के नाम से जानी जाती है, वर्तमान में जानी जाती है ना। हाँ, नेक्स्ट, अनुलंघनीयता। मतलब अनुलंघनीयता का मतलब अगर वापस जो उल्लंघन अपने नियमों का उल्लंघन करता है तो उसे उल्लंघन करने के लिए रोका जाए। इस व्यवस्था को किस नाम से जाना जाता है? अनुल्लंघनीयता। अनुल्लंघनीयता मतलब उल्लंघन करने से रोका जाए, सर राज्य द्वारा बनाए गए नियमों का उल्लंघन करने से रोका जाए, इस व्यवस्था को किस नाम से जाना जाता है? अनुल्लंघनीयता। लिखा है इसमें, अनुल्लंघनीयता में लिखा है इस भौतिक बल को विधि की दृष्टि से तथा व्यवहार में भी ऐसी स्थिति प्राप्त होनी चाहिए कि किसी भी व्यक्ति अथवा व्यक्ति के लिए इसका उल्लंघन कर पाना असंभव नहीं हो, पाना संभव नहीं हो। इस प्रकार भौतिक बल को जब समाज में सर्वोच्चता की स्थिति प्राप्त होती है तभी वह तभी उसे मनुस्मृति का दंड राजशास्त्र की आधुनिक शब्दावली में संप्रभुता कहा जाता है। संप्रभुता का अर्थ अगर संक्षेप में हम जानें तो संप्रभुता होती है सर्वोच्च सत्ता। तो वर्तमान में न्याय करने की सर्वोच्च सत्ता किसके, किस संस्था के पास में है? न्यायालय के पास में, सुप्रीम कोर्ट है ना, उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय है ना। तो उच्चतम न्यायालय क्या है? उच्चतम न्यायालय के जो निर्णय होते हैं उसको कहीं भी चैलेंज नहीं किया जा सकता है ना, नहीं किया जा सकता। अगर सपोज कीजिए, सबसे पहले आप सोचिए, कल्पना कीजिए कि सबसे जो है सबसे निम्न स्तर के न्यायालय हैं, अधीनस्थ न्यायालय, जिला न्यायालय है ना, जिला न्यायालय बंद होता है, आगे ऊपर होता है राज्य स्तर पर हाई कोर्ट है ना। हाई कोर्ट के बाद में राष्ट्र का जो ऊपर का जो न्यायालय होता है क्या होता है? सर्वोच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय बोलते हैं उसे। तो सर्वोच्च न्यायालय के जो नियम, जो फैसले होते हैं, जो डिसीजन होते हैं, उसे कहीं भी चैलेंज नहीं किया जा सकता। तो वो क्या है, एक तरह से क्या कहा जाएगा, राज्य की जो सर्वोच्च न्याय संस्था है वो क्या है? सर्वोच्च न्यायालय संप्रभु है, ठीक है ना। तो उसे मनुस्मृति में क्या कहा गया है कि दंड या राजशास्त्र की आधुनिक शब्दावली में उस संस्था को क्या नाम दिया गया है? संप्रभु नाम दिया गया है। इस प्रकार मनुस्मृति के अनुसार दंड सर्वोपरि सत्ता है। क्या है? दंड सर्वोपरि सत्ता है। अगर कोई अपराध करेगा तो उसे दंड मिलेगा। दंड में भी तीन प्रयोजन होने चाहिए, नैतिक प्रयोजन, अधिकृत संस्था और अनुल्लंघनीयता। नैतिक प्रयोजन मतलब उसके साथ साथ जो इसने अपराध किया है उसे उस अपराध के बारे में अपराध को केस करने से कैसे रोका जाए। अधिकृत संस्था जो न्यायालय की उच्चतम संस्था उसके बारे में अनुल्लंघनीयता मतलब जो राज्य के नियम है उसे तोड़ने के बाद अनुल्लंघन करने पर कैसे रोका जाए, वो व्यवस्था अनुल्लंघनीयता कहलाती है। अब अंतिम जो पक्ष है उसमें मनु कह रहा है अपने सर्वोच्च कृति या रचना में कौन सी थी? मनुस्मृति।
मनुस्मृति के अनुसार दंड सर्वोपरि सत्ता है। राजा दंड का स्वामी नहीं वरन अभिकर्ता मात्र हैं। अभिकर्ता बोलते हैं एजेंट को। राजा दंड का स्वामी नहीं वरना वरन अभिकर्ता मात्र है। मतलब राजा दंड का स्वामी मतलब दंड खुद नहीं देगा, खुद पूरा चैलेंज नहीं करेगा, वो एक अभिकर्ता, एक एजेंट है, एक क्या है, एजेंट है। राजा दंड का प्रयोग मनमाने रूप में नहीं कर सकता। इस लाइन में स्पष्ट लिखा है कि राजा अपना जो दंड का प्रयोग है वो मनमाने रूप में नहीं कर सकता। मनमाना रूप क्या हो गया? सपोज कर दीजिए कि आपने छोटी सी एक बच्चा है जिसने पढ़ने जा रहा है, उसने रबर पेंसिल चोरी कर दी, ठीक है, तो आपको लगता है कि उसे पाँच साल की सज़ा देनी चाहिए? इतने से छोटे जुर्म या अपराध में उसे इतनी बड़ी सज़ा देनी चाहिए या उस पर एक लाख रुपए जुर्माना कर दिया कर दिया जाना चाहिए? ये उचित है? नहीं। तो वो क्या है कि राजा दंड का प्रयोग अपने मनमाने रूप में नहीं कर सकता। उस जितना उसने अपराध किया है उसी के आधार पर, उसी के स्तर के आधार पर उसे दंड दिया जाना चाहिए। राजा दंड का मनमाना उपयोग नहीं कर सकता, वरन इस बात के लिए बाध्य है कि दंड का प्रयोग विधिपूर्वक और नैतिक नैतिक प्रयोजन के लिए किया जाए। दंड का प्रयोग विधिपूर्वक, विधिपूर्वक मतलब दंड का प्रयोग आपने दंड दे दिया, सपोज कि उस बच्चे ने पेंसिल चोरी की, रबर चोरी की, उसके बारे में उसे बताइए बेट कि बच्चा बेटा ये अच्छी बात नहीं है, चोरी करना गलत आदत होती है, चोरी करने से कैसे रोका जाए, है ना, उस पेंसिल ला के रबर ला के दी जाए, है ना, उसकी गंदी आदतों के बारे में बताया, ये है नैतिक प्रयोजन, ठीक है, और विधिपूर्वक दोनों चीज़ें उनमें समावेश हो। और फिर बाद में उसे प्रोत्साहित किया जाए कि चोरी नहीं करने से आपको ये चीज़ें मिलेगी, तो वो बच्चा चोरी करने से रुकेगा। स्वयं राजा की दंड की संप्रभु शक्ति के अधीन है। स्वयं राजा दंड की संप्रभु शक्ति के अधीन है और मनु की स्पष्ट चेतावनी है कि दंड का दुरुपयोग किए जाने पर यह दंड ही राजा को नष्ट कर देता है। अगर आपको लगता है कि किसी ने, राजा ने अनैतिक रूप से या अपने स्वार्थ प्रयोजन से किसी को अधिक दंड दिया है या ये प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है, तो वह संस्था स्वतः ही या राजा स्वतः ही अपने आप को नष्ट या समाप्त कर देता है। लास्ट में मनु, अंतिम में मनु कहते हैं, राजा द्वारा धर्म के विरुद्ध किया गया दंड लोक में उसकी अपकीर्ति का और मृत्यु के बाद उसके नरक गमन का कारण बनता है। अंतिम में क्या बोल रहा है मनु कि राजा द्वारा धर्म के विरुद्ध किया गया कार्य, अगर कोई राजा धर्म के विरुद्ध कार्य करेगा तो उसे दंडलोक में उसकी अपकीर्ति, अपकीर्ति होता है अपयश, बदनामी। क्या होता है अपकीर्ति का अर्थ? अपयश या बदनामी। दंडलोक में उसे बदनामी मिलेगी और मृत्यु के बाद जब राजा की मृत्यु होगी तो उसे नरक गमन का कारण बनेगा, मतलब उसके उसे क्या मिलेगा? नरक की प्राप्ति होगी। इस टॉपिक के जो धर्म, जो धर्म और दंड जो टॉपिक चल रहा था उसका अंतिम पैराग्राफ में क्या लिखा है? इस प्रकार राज्य और धर्म दंड, राज्य और दंड परस्पर संबंध है। धर्म राज्य का मूल आधार और राज्य का अस्तित्व का प्रयोजन है तथा स्वयं धर्म तथा स्वयं धर्म अपनी रक्षा के लिए राज्य और दंड पर निर्भर है। मनुष्य की समस्त विवेचना का मूल संदेश ये है कि राज्य दंड की शक्ति का प्रयोग इस प्रकार करे कि सभी व्यक्ति चार पुरुषार्थ, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति कर सकें। अंतिम में क्या लिखा है मनु ने? मनु की समस्त विवेचना का मूल संदेश ये है कि राज्य दंड की शक्ति का प्रयोग इस प्रकार करें कि व्यक्ति चार पुरुषार्थ, चार पुरुषार्थ कौन से कौन से थे? धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष की प्राप्ति कर सकें। आज की भाषा में वे भौतिक, नैतिक और पारलौकिक कल्याण की दिशा में आगे बढ़ सकें। Thank you all of you.